Hello students, augastu learning YouTube channel पे मैं अभिषेक आप सभी का स्वागत करता हूं। जैसा कि आप जानते ही हैं, हमारा जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है आज का वो है light. अभी तक हम light के बेसिक, अ, फिनोमिनाज में आपका रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन का बेसिक इंट्रोडक्शन और type of reflection, reflective surfaces और जो रिफ्लेक्टिव सर्फेसेस में आपके दो टाइप के रिफ्लेक्टिव सर्फेसेस जिनके बारे में हमने चर्चा करनी थी, कॉन्केव और कॉन-, अ, कॉन्वेक्स मिरर्स, उनके बारे में हमने बेसिक चर्चा कर ली है। इमेज फॉर्मेशन और बाकी सारी चीजें हम जानते हैं। तो बच्चों लास्ट क्लास में हमने रिफ्रैक्शन पढ़ा, रिफ्रैक्शन जाना कि एक्चुअली रिफ्रैक्शन है क्या, तो एक बार रिकॉल कर लेते हैं what actually refraction is. Refraction या फिर अपवर्तन क्या, अ, प्रकाश का अपवर्तन एक्चुअली कहलाता किसे कहते हैं। तो when light moves from one optical media to other, there is change in speed and direction of light actually occurs, but it's not necessary कि आपका डायरेक्शन में चेंज हो ही। अगर आपका, अगर हम ये कंसीडर करते हैं कि angle of incidence, angle of incidence जो है वो जीरो से बड़ा है और 90 से छोटा है, तब तो हम ये कह सकते हैं कि there is deviation in direction, path में चेंज होगा, यानी जो परिपथ है प्रकाश का उसमें परिवर्तन होगा। लेकिन रिफ्रैक्शन के लिए जरूरी थोड़ा ना कि यही कंडीशन हमें रखनी है। तो रिफ्रैक्शन में एक्चुअली हम क्या कहते हैं, there is the phenomena in which change in speed of light occurs, यानी वह है आपका फिनोमेना जिसमें प्रकाश की स्पीड में परिवर्तन आता है, प्रकाश की चाल में परिवर्तन आता है जब वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में, यानी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है। और हमने पिछली क्लास में ये भी ऑब्जर्व किया कि कैसे चेंजेस आते हैं, क्या क्वालिटीज चेंज होती हैं light की। तो हमने जाना था कि frequency remains the same, frequency जो है वो आपकी सेम रहती है, और इसके अलावा जो दो क्वांटिटीज हैं आपकी speed of light and the wavelength, speed of light and the wavelength tend to vary, right. <clears throat> तो और उसके बाद हमने जाना Snell's law of refraction, refraction के हमने स्नेल्स लॉ के बारे में जाना और जाना आपके रिफ्लेक्टिव सरफेस, रिफ्रैक्टिव सरफेसेस के बारे में। तो रिफ्रैक्टिव सरफेसेस में हमने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बाद रिफ्रैक्टिव सरफेसेस में हमने जाना था लेंसेज के बारे में। तो लेंसेज के हमने बेसिकली दो टाइप्स पढ़ने हैं। लेंसेज के हमने जो टाइप्स पढ़ने हैं वो सिर्फ दो पढ़ने हैं। ये मेन दो, दो टाइप्स आपको यहाँ पर पढ़ने हैं। पहला जो टाइप है वो है आपका कॉन्वेक्स और जो दूसरा टाइप है उसका नाम है कॉन्केव। कॉन्वेक्स और कॉन्केव। कॉन्वेक्स लेंस को कहते हैं आपका converging type lens. Convex lens जो है यहां पर आपका है कन्वर्जिंग टाइप लेंस, और दूसरा जो आपका कॉन्केव है ये है आपका डाइवर्जिंग टाइप लेंस। अगर बात की जाए कॉन्वेक्स की, तो कॉन्वेक्स के मेन तीन प्रकार हैं, जिसमें से हमें सिर्फ ये इसके बारे में जानना है। हमें जानना है बाई कॉन्वेक्स लेंस के बारे में, या फिर अगर हम कहें तो हम तीनों टाइप्स देख लेते हैं इसके कॉन्वेक्स के, तो प्लेनो कॉन्वेक्स और कॉन्वेक्सो sorry concavo convex, concavo convex. वहीं अगर बात की जाए कॉन्केव में, तो कॉन्केव में बाई कॉन्केव, प्लेनो कॉन्केव और कॉन्वेक्सो कॉन्केव। तो ये बेसिक छह प्रकार के हमने जाने कि भाई जो हमारे लेंसेज हैं वो बेसिकली कितने टाइप के हैं। तो इसके बाद हम चलते हैं जी बच्चों स्फेरिकल लेंसेज के बारे में। तो स्फेरिकल लेंसेज में जैसा कि मैंने अभी आपसे बताया ही कि स्फेरिकल लेंसेज आपके कौन-कौन से हैं, तो स्फेरिकल लेंसेज में जी आपके पास दो टाइप्स हैं। अब ये दो टाइप्स कौन-कौन से हैं, तो इन दो टाइप्स में अगर मैं ध्यान से देखूं तो इन दो टाइप्स में मेरे पास है, पहली चीज है मेरे पास कि ये जो लेंस है इसको हम कहते हैं कन्वर्जिंग टाइप। कन्वर्जिंग टाइप क्यों कह रहे हैं बच्चों हम इसे, तो जैसा कि हमने पिछली क्लास में भी जाना था, वो आपका कोई भी ऑप्टिकल आपका इंस्ट्रूमेंट, कोई भी आपका इंस्ट्रूमेंट जो light को इकट्ठा कर दे, जो light को एक जगह पर केंद्रित करे, उसे हम क्या नाम देते हैं, तो उसे हम कहते हैं कन्वर्जिंग। वहीं अगर light को कोई भी आपका ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट डाइवर्ज कर रहा है, फैला रहा है, light को, light की डायरेक्शन को थोड़ा सा और ज्यादा फैला रहा है, तो हम इसे क्या कहते हैं, हम इस टाइप के लेंस को नाम देते हैं डाइवर्जिंग टाइप लेंस। ठीक है, अब कन्वर्जिंग और डाइवर्जिंग टाइप हमें पता है, तो कन्वर्जिंग टाइप लेंस मतलब क्या है कि light को वो करेगा एक जगह कॉन्सेंट्रेट, और आपका जो डाइवर्जिंग टाइप लेंस है वो क्या करेगा, तो light को वो फैलाने का काम करेगा। तो ये कन्वर्जिंग और कन्वर्जिंग और डाइवर्जिंग टाइप, या फिर इसे, इसे ही हम नाम देते हैं कॉन्वेक्स। इसको हम नाम क्या देते हैं, तो इसको हम जानते हैं कि इसका नाम कॉन्वेक्स और इस टाइप के आपके लेंस का नाम है कॉन्केव, कॉन्वेक्स और कॉन्केव लेंसेज। ठीक है, तो ये बेसिक सा इंट्रोडक्शन है आपका स्फेरिकल लेंसेज में। दो टाइप्स हैं। पिछली क्लास में हमने इसमें चर्चा की थी कि कैसे आपका एक जो कॉन्वेक्स लेंस है वो कैसे बाई कॉन्वेक्स क्यों कहा जाता है इसे, क्योंकि यहां पर एक आप स्फेयर ये लेंगे और दूसरा स्फेयर आपका ये होगा। ये हमने पिछली क्लास में इसके बारे में जाना था। अगर आपके, आपको इसकी डिटेल्स जाननी है तो आपको इसकी डिटेल्स जो पिछली, जो आपकी पिछली वीडियो है उसमें आपको डिटेल्स इसकी मिल जाएंगी। अगर आप चाहें तो पिछली वीडियो देख सकते हैं। अब चलिए जी आगे चलते हैं। आगे हम जानते हैं बच्चों की basic terms related to the spherical lenses. अब लेंसेज के जो आपके बेसिक टर्मिनोलॉजीज हैं, हमने जाना पिछली जो आपकी रिफ्लेक्टिव सरफेसेस थे उनमें हम सी के बारे में बात कर रहे थे। तो सी क्या था? सी था सेंटर ऑफ कर्वेचर। सी को हम क्या कर रहे थे? Centre of curvature, centre of curvature यानी जिस कर्वेचर को हमने कंसीडर किया है, लेंस के जिस कर्वेचर को हमने किया है कंसीडर, ये उसका सेंटर है। अगर ये इसका स्फेयर है तो ये वाली जो इतनी रेडियस है ये आपकी क्या कहलाएगी? Radius of curvature. और इसका जो मिड पॉइंट होगा, यहां तक की जो डिस्टेंस होगी, इसे हम क्या कहेंगे? तो इसे हम कहेंगे आपका फोकल लेंथ। इसे हम नाम क्या देते हैं? R by two, R by two is equals to F, यानी रेडियस ऑफ कर्वेचर का हाफ जो होता है उसे हम क्या नाम देते हैं? उसे हम कहते हैं फोकल लेंथ। और जो आपका सी और पोल के बीच का जो मिड पॉइंट होता है इसको हम नाम देते हैं फोकस। फोकस और फोकल लेंथ में फर्क है। फोकस वो पॉइंट है जहां पर light कंसंट्रेट या तो होती है या तो फिर it appears to be concentrating on that point. अगर बात की जाए आपके इंफिनिटी वाले केस की, ठीक। दूसरी चीज क्या है यहां पर कि भाई फोकल लेंथ क्या है, तो फोकल लेंथ है पोल और फोकस के बीच की डिस्टेंस। फोकल लेंथ है पोल और फोकल, अ, फोकस के बीच की डिस्टेंस, ठीक है। तो ये ये था आपका बेसिक टर्मिनोलॉजी जिसमें आपको प्रिंसिपल एक्सिस जाना है। प्रिंसिपल एक्सिस क्या है, तो वो एक्सिस जो आपके इस लेंस के मिड पॉइंट को परपेंडिकुलरली इंटरसेक्ट कर रहा है, ठीक। अब इस लेंस में एक ये जो आपको ये डॉटेड वेज लाइंस दिख रही हैं, इन्हें एक्चुअली नाम दिया जाता है आपका, इन्हें एक नाम दिया जाता है, इसे कहते हैं हम ऑप्टिकल एक्सिस, इसे हम नाम देते हैं ऑप्टिकल एक्सिस। और यहाँ जो इसका मिड पॉइंट है, जैसे आप पोल यहाँ टर्म बात कर रहे थे, पोल की जगह पर हम रिफ्लेक्टिव सरफेस में, यहाँ पर रिफ्रैक्टिव सरफेस में इसका नाम क्या है, तो पोल की जगह पर है आपका ऑप्टिकल सेंटर। वहीं अगर बात की जाए तो फोकस वन, यानी जिस तरफ से light आ रही है उसे हम कंसिडर करेंगे फोकस वन, और जिस तरफ light जाएगी आफ्टर रिफ्रैक्शन उस तरफ को हम क्या कंसिडर करेंगे, तो फोकस टू। जैसे यहां पर सी वन है, सेंटर ऑफ कर्वेचर सी वन पहले स्फीयर का सेंटर ऑफ कर्वेचर है, वैसे ही आपका दूसरे स्फीयर का ये जो सेंटर ऑफ कर्वेचर है वो यहां पर दिखेगा, ये आपका फोकस होगा। और ऑब्वियस सी बात है कि दोनों जो स्फीयर्स हैं इनका रेडियस या डायमीटर दोनों का सेम है, दोनों का डायमीटर सेम है। तो अगर मैं इस डिस्टेंस को कंसिडर करना चाहूं, ये डिस्टेंस कितनी है, तो ये डिस्टेंस है आपकी टू आर। ये जो डिस्टेंस है सी वन से सी टू के बीच की डिस्टेंस है टू आर, सी वन से सी टू के बीच की डिस्टेंस कितनी है, तो टू आर, रेडियस ऑफ कर्वेचर का डबल, क्योंकि जो दोनों स्फीयर्स हमने कंसीडर करे हैं वो दोनों के दोनों स्फीयर्स सेम रेडियस के हम कंसीडर करते हैं। Whether it is the refle-, uh, whether it is the converging type of mirror or it is the diverging type of mirror. आप चाहे कन्वर्जिंग मिरर की बात करें चाहे डाइवर्जिंग मिरर की बात करें, ऑप्टिकल सेंटर से ही सारे डिस्टेंसेस को मेजर किया जाएगा। प्रिंसिपल एक्सिस के बारे में आप सभी जानते हैं, रे ऑफ light के बारे में भी आप, आप सभी जानते हैं, रिफ्लेक्टिव सरफेसेस के बारे में या रिफ्लेक्टिव सरफेसेस के जो डायग्राम्स हमने देखे उनमें हम इसके बारे में बेसिक, बेसिक से चर्चा कर चुके हैं। जो जो चेंजेस है मैं वो आपको यहाँ बता चुका हूं कि सेंटर ऑफ कर्वेचर यहाँ दो मिलेंगे आपको, एक सी वन जो आपके फर्स्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर का जो, अ, सेंटर है, ये जो आपका पहला स्फीयर है उसका, उसका सेंटर है, और जो दूसरा आपका स्फीयर है उसका सेंटर क्या कहलाएगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर टू। और अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर का मैं मिड पॉइंट चेक करूंगा तो that mid point would be called as focus one. अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर फर्स्ट वाले का कंसिडर किया जाएगा तो फोकस वन, और अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर सेकंड वाले का कंसिडर किया जाएगा तो कंसिडर क्या हम क्या कहेंगे, दिस इज फोकस टू। और सारे डिस्टेंसेस कहां से मेजर होंगी, तो जैसे हम बात कर रहे थे pole in case of mirrors, pole in case of mirrors, वैसे यहां पर हम बात करेंगे यहां पर ऑप्टिकल सेंटर के बारे में। और ये जो एक्सिस है जहां पर आपकी मिड पॉइंट इस हम वर्टिकल की और हॉरिजॉन्टल दोनों के देख रहे हैं। यहाँ जो आपका पोल के ऊपर जो आपकी वेज लाइंस हैं, वेज लाइन को हम नाम देते हैं ऑप्टिकल एक्सिस। ये है आपकी ऑप्टिकल एक्सिस, और जो भी आपको light बेंड होती हुई नजर आएगी that will be from this point only. या अगर मैं ये कहूं कि आपकी रे ऑफ light यहां से आए और फिर यहीं से आगे, आगे चल के मुड़ जाए, तो इट्स नॉट पॉसिबल। जो भी आपकी रे ऑफ light आएगी that will move till, that will move till the optical axis. वो आपकी जो रे ऑफ light होगी वो यहां तक मूव करेगी, उसके बाद ही light आपकी या तो कन्वर्ज होगी या फिर डाइवर्ज होगी। तो इट्स क्लियर कि आपको ये ध्यान रखना है कि आपकी जो रे डायग्राम आप ड्रॉ करेंगे, सारे के सारे लाइट्स को, जो रे ऑफ लाइट्स हैं उनको आप कन्वर्ज करें या डाइवर्ज करें, मतलब फैलाएं या कंसंट्रेट करें, आपको ध्यान देना है कि लाइट्स जो आप बेंड करेंगे, जो उनका बेंडिंग होगी, that has to be from the optical axis of the lens. Lens की ऑप्टिकल एक्सिस से ही आप इन चेंजेस को दिखाएंगे। चलिए जी, तो ये थी basic terminology related to lenses, concave और कॉन्वेक्स। अब देखिए जी, rules for drawing the diagram. Ray diagram draw करने के लिए आप पहले से ही जानते हैं, आप सभी पहले से ही जानते हैं कि अगर कोई रे ऑफ light, अगर कोई रे ऑफ light, मैं यहां चाहे कॉन्केव लूं चाहे कॉन्वेक्स लूं, अगर मैं कॉन्केव ले, कॉन्वेक्स लेता हूं, यहां पर देखिए मैं यहां एक कॉन्वेक्स लेंस लेता हूं, मैंने लिया यहां एक कॉन्वेक्स लेंस जिसमें यहां पर यह है इसकी ऑप्टिकल एक्सिस, ये मैंने लिया light यहां से पास, ये आपकी है प्रिंसिपल एक्सिस, इसे मैंने नाम दिया प्रिंसिपल एक्सिस। यहां पर आपका C1 है, यहां पर आपका F1 है, यहां आपका F2 है और ये आपका C2 है। अब यहां से अगर कोई रे ऑफ light पैरेलल आती है तो दैट विल मूव, अब कहां से मुड़ेगी, तो मुड़ेगी आपकी ऑप्टिकल एक्सिस से। अब ये यहां से कैसे जाएगी, that will move through focus, यानी light moving parallel, light ray, light ray moving parallel, light ray moving parallel to the principal axis, moving parallel to the principal axis, the PA intersects, intersects, जो आपकी ray of light principal axis के पैरेलल आई है वो कहां से जाएगी बच्चों, तो वो जाएगी that will intersect the focus, that will intersect the focus two, focus two, यानी क्या है, यहां से ray of light left to right आई और फोकस टू को इंटरसेक्ट करते हुए जाएगी। या फिर मैं बात करूं यहां फोकस टू यहां मेंशन करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर मैं बात करूं दोनों के केस में, कन्वर्जिंग और डाइवर्जिंग दोनों के केस में, तो डाइवर्जिंग टाइप के लेंस में आपकी जो light होती है that appears to be intersecting at focus one. Diverging के केस में आपको जो जो अपीयर होगी light इंटरसेक्ट करती हुई that will be at focus one. बाकी आपके कॉन्वेक्स में पांच केसेस में आपकी रियल इमेजेस बनते हैं, जैसे कि आपने कॉन्केव मिरर में देखा था, सेम यहां पर कॉन्वेक्स लेंस में, क्योंकि कॉन्केव मिरर आपका जो है कन्वर्जिंग टाइप है, तो वैसे यहां पर ये कन्वर्जिंग टाइप का लेंस है। ठीक है जी, तो ये है आपका बेसिक सा इंट्रोडक्शन अबाउट द रे। पहला ये हो गया। दूसरे की अगर बात की जाए, इसी का कन्वर्स देखते हैं। If a ray of light, if a ray of light intersecting focus before refraction, before refraction, if it is intersecting the focus, then after reflection, after refraction the light will move parallel to the principal axis. The light will move parallel to the principal axis. और वहीं अगर बात की जाए, जो रे ऑफ light आपकी मूव करेगी ऑप्टिकल सेंटर से, जो रे ऑफ light आपकी मूव करेगी ऑप्टिकल सेंटर से, that will move straight through the refractive lens. जो भी आपका लेंस आप कंसिडर कर रहे हैं उसके अगर ऑप्टिकल सेंटर से लाइट पास होती है तो दैट विल मूव स्ट्रेट, उसके पाथ में कोई चेंज नहीं होगा। अब ऐसा क्यों नहीं होगा? तो ऐसा हम जानते हैं भाई, क्योंकि अगर स्फीयर के किसी भी पॉइंट पे अगर आप परपेंडिकुलर डालते हैं सेंटर से, तो आप जानते ही हैं कि वो परपेंडिकुलर के अगर फॉर्म में जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है कि आपकी जो रे ऑफ light होगी दैट विल बी परपेंडिकुलर। और परपेंडिकुलर वाली मतलब क्या कि रिफ्लेक्शन अगर 90 डिग्री पे हो रहा है तो angle of incidence, angle of reflection and normal aligns on the same line. जब ये तीनों सेम लाइन पे आ जाएंगे तो क्या होगा, कोई change in path of light नहीं होगा। So these are the basic rules for drawing the ray of ray diagram of lenses. ठीक है जी। अब यहां बात करते हैं हम image formation by, image formation by convex lenses. Convex lens कौन से? कन्वर्जिंग टाइप के लेंसेज। कौन से लेंस? कन्वर्जिंग टाइप के लेंस। अब ये जो कन्वर्जिंग टाइप लेंस हैं, यहां पर देखिए क्या केस है। पहला केस आप सभी जानते हैं कन्वर्जिंग टाइप में क्या है, object is placed at infinity. Object कहां रखा है? तो object is placed at infinity. अगर कोई ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे रखा था तो बच्चों ध्यान दीजिए, आपने रिफ्लेक्टिव सरफेसेस में जो डायग्राम ड्रॉ किए थे सेम वही डायग्राम है, बस यहां पर आपका जो ऑप्टिकल टूल है, जो ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है, दैट इज चेंज्ड। और नेचर दोनों का ही सेम है, नेचर दोनों का ही सेम है। वहां लाइट कन्वर्ज करने वाला मिरर था, या लाइट को कन्वर्ज करने वाला लेंस है। बस फर्क सिर्फ इतना है कि वहां रिफ्लेक्शन हो रहा था, यहां रिफ्लेक्शन हो रहा है, वहां वहां मिरर था और यहां लेंस है। बाकी केसेस सारे के सारे सेम है। यहां पर अगर कोई रे ऑफ लाइट पैरेलल आती है तो वो, वो कहां इंटरसेक्ट करेगी? फोकस पे करेगी, क्योंकि ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे रखा हुआ। अब इंफिनिटी का रीजन आप सभी को पता है कि इंफिनिटी का मतलब क्या है। अगर फोकल लेंथ, आपकी जो ऑब्जेक्ट की फोकल लेंथ है, अगर ये जो आपके इस मिरर की जो फोकल लेंथ है, अगर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस से बहुत छोटी हो, बहुत ज्यादा ही छोटी हो, तो हम क्या कंसीडर करते हैं कि आपका जो डिस्टेंस है ऑब्जेक्ट का यू जो है वो बहुत ज्यादा है, u is much much greater than u is much much greater than f, then we can consider, then we can consider that the object is at infinity. और अगर इंफिनिटी पे रखा हुआ ऑब्जेक्ट तो आपकी इमेज कहां बनेगी? तो आपकी इमेज बनेगी फोकस पर, इमेज टाइप रियल, क्योंकि एक्चुअल इंटरसेक्शन ऑफ लाइट हो रहा है, और इसके साथ साथ the size of object is highly diminished, बहुत छोटा है, रियल इन्वर्टेड है और बहुत छोटा है जी। दूसरा केस देते हैं, object is placed beyond C.
बियॉन्ड सी वाला कंसीडर कंडीशन था यहाँ पर, और यहाँ पर आपको देखना है टू एफ, टू एफ यानी सी को हम यहाँ पर एक और नाम देते हैं, C centre of curvature is called as two F, centre of curvature is called two F. अगर बात की जाए सेंटर ऑफ कर्वेचर वन की तो C, C one would be called as two F one, whereas C two will, will be called as two F two. तो यहाँ पर हम जो अभी नॉमेनक्लेचर यूज करेंगे वो सेंटर ऑफ कर्वेचर वन और सेंटर ऑफ कर्वेचर टू यूज ना करते हुए, क्योंकि सेंटर ऑफ कर्वेचर, अ, जो है वो हम, अ, मिरर्स में भी यूज कर रहे थे, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाता है बच्चों के लिए, इसी वजह से यहाँ पर हम ये टर्मिनोलॉजी यूज करते हैं। सी वन की जगह पर टू एफ वन और सी टू की जगह पर आपका two F two. Two F one और टू एफ टू क्यों लिखा हुआ है? क्योंकि सी वन जो है वो आपका क्या है, एफ वन की डबल डिस्टेंस पे है। सी वन जो है वो एफ वन की डबल डिस्टेंस पे, वहीं सी टू आपकी एफ टू की डबल डिस्टेंस पे है, इसीलिए twice of F one is equals to C one and twice of F two is equals to C two. ठीक है जी, तो object is placed beyond two F one, object is placed beyond two F one, यानी पहला के अगर आप मिरर का केस याद करते हैं तो अगर ऑब्जेक्ट रखा होता है beyond C, then the image will be formed between C and F, then the image will be formed between C and F. अब यहाँ देखिए, यहाँ आपकी रियल इमेज बनेगी, रियल इमेज बनेगी तो किस साइड बनेगी, रिफ्लेक्शन हो रहा है तो आपकी बिहाइंड द लेंस बनेगी, लेंस के पीछे वाली साइड पे बनेगी, जिस साइड से लाइट आ रही है उस साइड तो बनेगी, तो राइट साइड में बनेगी। राइट साइड में image will be formed between F two and two F two, size will be small, size will be smaller than the object size. यहाँ जो ऑब्जेक्ट का साइज होगा उससे आपको साइज मिलेगा छोटा, जो ऑब्जेक्ट का साइज होगा उससे आपको साइज मिलेगा छोटा, लेकिन जो आपकी इमेज बनेगी वो कहाँ बनेगी, एफ और टू एफ टू के बीच में, एफ टू और टू एफ टू के बीच में। इसे एफ वन और टू एफ, अ, अ, टू, अ, एफ वन और टू एफ वन कंसिडर कर लीजिए। फिर अगर बात की करें हम तीसरे टाइप की, जो तीसरा टाइप था object is placed at C, तीसरा टाइप क्या था, object is placed at C. अब सी की जगह पर यहाँ पर क्या है, तो टू एफ वन है, सी वन की जगह पर टू एफ वन और एफ वन के, एफ की जगह पर एफ वन है। ठीक है जी, तो object is placed at two F one, two F one पे अगर ऑब्जेक्ट रखा है यानी सी पे अगर ऑब्जेक्ट रखा है तो आपकी इमेज कहाँ बन रही थी, आपकी इमेज बन रही थी कहाँ पर, तो सी पे ही बन रही थी। ठीक, लेकिन यहाँ जो सेंटर ऑफ कर्वेचर है वो किस तरफ का कंसिडर होगा, तो वो आपका दूसरी साइड का कंसिडर होगा, राइट साइड का कंसिडर होगा। क्यों? क्योंकि आपकी इमेज रिफ्लेक्शन के बाद बन रही है। ठीक, तो यहाँ क्या होगा, size of image will be remain the same, size of image will remain the same, it will be real and inverted, but this is on the positive side, this is on the positive side, but इतना सा डिफरेंस है। दूसरी अगर वही बात की जाए चौथे केस की, तो चौथे केस में क्या है जी, तो चौथे केस में है आपका object is placed between F two F one and F one, object is placed between two F one and F one, यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर और आपका focus on the left side. ठीक है, तो यहाँ से इमेज कहाँ बनेगी, object will be formed, image will be formed beyond F two F two, beyond two F two. जैसे कि हमारा पहले केस में था क्या, ऑब्जेक्ट अगर सी और एफ के बीच में रखा होता था तो इमेज बनती थी beyond C, image would be formed beyond C. अगर इमेज बियॉन्ड सी बन रही है तो इमेज हम जानते हैं कि it will be real and inverted, the image will formed will be real and inverted and the size of object will be enlarged. Size जो होगा जो आपके इमेज का, the image size will be enlarged, आपका जो इमेज का साइज होगा वो होगा बड़ा as compare to the size of object. वहीं अगर बात की जाए आपकी इमेज की तीस पांचवें टाइप में, कि पांचवें टाइप में इमेज कहां बनेगी, तो if the object is placed at F, if the object is placed at F, आप यहां देखिए यहां क्या था, ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे था तो इमेज कहां बन रही थी, फोकस पे। वहीं अगर बात की जाए आपके इसी केस, इसी केस का जस्ट ऑपोजिट है fifth case, object is placed at F, then the image will be formed at infinity, size will be very large and the image form, formed will be real and inverted. Real and inverted, inverted जो आपको इमेज मिलेगी वो यहां पे भी मिलेगी। छठा और आखिरी केस, छठा और आखिरी केस अगर मैं बात करूं कॉन्वेक्स लेंस में, तो object is placed between, object is placed between F1 and optical center. The object is placed between F1 and optical center, then the image will be formed between, the image will be formed between where? अब ये देखिए आपकी इमेज कहाँ बन रही है, यहाँ पर आपकी इमेज कहाँ बन रही थी वहां पर, तो आप, आपने देखा था कि आपकी इमेज कहाँ बन रही थी, F1 और F2 के बीच में बन रही थी, तो वैसे सेम यहाँ पर भी बनेगी आपकी F1 और F2 के बीच में, और आपके जो साइज होगा वो होगा आपका काफी बड़ा, आपका जो साइज होगा वो होगा काफी बड़ा। इमेज फॉर्म्ड विल बी आपकी वर्चुअल एंड इरेक्ट, इमेज का जो नेचर है that will be virtual and erect. तो ये छह केसेस हैं आपके किसके, कॉन्वेक्स लेंस के, या फिर हम इसे कह सकते हैं आपका कन्वर्जिंग टाइप ऑफ लेंस। ठीक है, तो कन्वर्जिंग टाइप ऑफ लेंस में हमारे पास ये बेसिक छह टाइप्स आए, कन्वर्जिंग टाइप ऑफ लेंस में हमारे पास ये बेसिक छह टाइप्स आते हैं। ठीक है जी, अब चलिए जी आगे चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में देखिए जी क्या होता है, image formation of, image formation by concave lens. अब यहां देखिए जी image formation by concave lens, यानी कौन सा लेंस है भाई, तो हम जानते हैं भाई कॉन्केव लेंस को हम क्या नाम देते हैं, तो इसे हम नाम देते हैं डाइवर्जिंग टाइप ऑफ लेंस। कौन से टाइप का लेंस, तो डाइवर्जिंग टाइप ऑफ लेंस, यानी क्या करता है, लाइट को फैलाता है। यहां से रे ऑफ लाइट पैरेलल आई और फैल गई, पैरेलल आई और फैल गई, तो इससे क्या हुआ, अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे रखा हुआ है, अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे रखा हुआ है तो आपकी इमेज कहां बनेगी, ऑब्वियसली है एफ पे बनेगी। एफ पे बनेगी, कैसे बनी, वर्चुअल एंड इरेक्ट, क्योंकि यहां लाइट आपकी फैल रही है, यहां आपकी लाइट जो है वो फैलती हुई नजर आ रही है, तो आपको क्या दिख-, दिखता क्या है कि it the ray of light appears to be intersecting each other at focus. जो रे ऑफ लाइट्स हैं, दोनों रे ऑफ लाइट हैं, that those two lights, uh, ray, uh, ray of lights are appearing to be intersecting, uh, intersecting each other at focus F1 position पे। ठीक है जी, तो इमेज, uh, इमेज ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हुआ है, uh, इन्फिनिटी पे, इमेज फॉर्म्ड एट F, और साइज कैसा है, तो साइज है आपका highly diminished and the nature of image formed is virtual and erect. यहां अगर हम बात करें तो इन दोनों केसेस में हम जानते हैं जैसे डाइवर्जिंग टाइप के मिरर में था वैसे डाइवर्जिंग टाइप लेंस में भी है।
दोनों केसेस ऑब्जेक्ट बिटवीन इंफिनिटी और ऑप्टिकल सेंटर, बिटवीन इंफिनिटी और ऑप्टिकल सेंटर कहीं भी रखा हो तो सेम वही आपका इमेज कहाँ बनेगा, आपका इमेज बनेगा फोकस और ऑप्टिकल एक्सिस, ऑप्टिकल पॉइंट के बीच में, और इमेज टाइप होगा आपका वर्चुअल इरेक्ट और साइज होगा डिमिनिश्ड यानी छोटा, साइज होगा छोटा और इमेज बनेगी आपकी एफ और ऑप्टिकल सेंटर में, यानी फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में कहीं बनेगी, साइज हमेशा आपका छोटा होगा। तो हम इससे कह सकते हैं कि डाइवर्जिंग टाइप ऑफ लेंस हमेशा आपकी इमेज जो होती है, इमेज जो है ऑब्जेक्ट की इमेज को वो हमेशा डिमिनिश्ड बनाता है। तो ये बेसिक आपके टोटल आठ टाइप्स थे जिनमें आपने देखा कि रिफ्रैक्शन के बाद जो आपके स्फेरिकल लेंसेज हैं वो किस टाइप के आपके इमेजेस बनाते हैं। आप एक बार इसे गो थ्रू कीजिए। तो चलिए बच्चों देखते हैं भाई ये डाइवर्जिंग टाइप ऑफ लेंस है। डाइवर्जिंग टाइप ऑफ लेंस के हमने बेसिक दोनों टाइप्स कर लिए हैं और आठों टाइप्स ऑफ आपके जो इमेज फॉर्मेशन हैं उन्हें आप देख चुके हैं। अब बात करते हैं साइन कन्वेंशन की जी। तो साइन कन्वेंशन हम सभी जानते हैं कि साइन कन्वेंशन फॉलो कैसे फॉलो होता है, तो कार्टेशियन सिस्टम सबको याद होना चाहिए भाई। कार्टेशियन सिस्टम क्या कहता है जी? कार्टेशियन सिस्टम में ये था कि भाई positive x, negative x, positive y और नेगेटिव वाई। ये कौन सा है? तो ये वाई एक्सिस है और ये है आपकी एक्स एक्सिस। आप जानते हैं कि ये नेगेटिव इन्फिनिटी का साइड है और ये पॉजिटिव इन्फिनिटी का साइड है। वैसे ही y positive up side, y negative down side, plus minus minus plus. Light हमेशा लेफ्ट टू राइट जाएगी, लाइट हमेशा लेफ्ट टू राइट जाएगी। आपका जो लेंस होगा, लेंस का जो ऑप्टिकल सेंटर होगा, the optical centre of lens will be placed at the origin of the Cartesian system, और all the distances will be measured from, all the distances, all distances will be measured from, will be measured from, आपकी जितनी भी डिस्टेंसेस होंगी measured, all the distances will be measured from optical center O. जो भी आपकी डिस्टेंसेस होंगी, those, all those distances will be measured from O. अब अगर मैं बात करूं U की, तो U किस साइड जाएगा जी बच्चों? U तो हमेशा लेफ्ट में ही रहेगा, ऑब्जेक्ट जो है वो आपका हमेशा लेफ्ट साइड में ही रखा रहेगा। अगर ऑब्जेक्ट लेफ्ट साइड में रखेगा तो U हमेशा नेगेटिव होगा। वहीं अगर बात करें रियल इमेज फॉर्मेशन की, तो रियल इमेज फॉर्मेशन हो रही है राइट साइड में, यानी V जब आपकी इमेज फॉर्मेशन होगी पॉज-, अ, V होगा पॉजिटिव, जब आपकी इमेज फॉर्मेशन होगी real and inverted, real and inverted आपका बनेगा राइट साइड पे, तो ये होगा पॉजिटिव। वहीं अगर बात की जाए फोकस की, तो फोकस अगर रियल, रियल और इन्वर्टेड इमेज बन रही है तो फोकस होगा आपका पॉजिटिव। और वहीं अगर बात की जाए अगर आपकी इमेज बन रही है इमेजिनरी या वर्चुअल इमेज, अगर वर्चुअल बन रही है तो आपका यू भी नेगेटिव, वी भी नेगेटिव और एफ भी नेगेटिव। तो आपको बेसिक से चर्चा सिर्फ यही है। अगर बात की जाए अपसाइड डाउन की, ऑब्जेक्ट अगर अप साइड है, अगर ऑब्जेक्ट जो है वो अप साइड है तो इसका मतलब क्या है, इट इज पॉजिटिव। और अगर आप इमेज की बात करें, ये नीचे के साइड है तो इट इज नेगेटिव। बस इतनी सी चर्चा करनी है, इसके बारे में बेसिक चर्चा हम पहले ही कर चुके हैं। कब? तो हमने इसके बारे में जाना था, साइन कन्वेंशन के बारे में कब जाना था, जब हमने रिफ्लेक्शन के बारे में डिटेल्स में पढ़ा था। तो साइन कन्वेंशन बेसिकली सारी की सारी वही है, बस आपको वहां पर पोल था और यहां पर आपको सारे डिस्टेंसेस जो है वो कहां से मेजर करने, तो the distances are measured from the optical centre of the lens. Lens के ऑप्टिकल सेंटर से आपको सारे डिस्टेंसेस को मेजर करना है। अगर राइट साइड में कोई चीज जाती है तो पॉजिटिव, लेफ्ट साइड में रहती है तो नेगेटिव, अप साइड रहती है तो पॉजिटिव और डाउन साइड नेगेटिव। बेसिक से चर्चा इसके बारे में हम कर चुके हैं। चलिए जब नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं लेंस फॉर्मूला। लेंस फॉर्मूला में क्या है कि अगर मैं बात करूं कि लेंसेस में क्या होता है, जैसे मैंने यू, वी और एफ के बीच का रिलेशन आपके लिए लिखा था किसमें, मिरर्स में। तो मिरर्स में फॉर्मूला क्या था, मिरर्स में आपका फॉर्मूला था one by F is equals to one by V plus one by U. यहां जो आपका फॉर्मूला है one by F is equals to one by V minus one by U. बस बेसिक सा फॉर्मूला यही है। यहां पर आपको one by F is equals to one by V minus one by U, यानी reciprocal of focal length is equals to difference of reciprocal of object image distance, image distance to object distance. Object distance और इमेज डिस्टेंस का जो डिफरेंस है, अगर image distance to object distance का जो आपका डिफरेंस है, that is, that is equals to the reciprocal of the focal length. ठीक है जी, तो बेसिक सा ये आपका चर्चा है यहाँ पर इसके लेंस फार्मूला की, और लेंस फार्मूला में इससे ज्यादा कोई खास आपके पास अभी कोई स्कोप यहाँ पर है नहीं। इनकेस अगर आप चाहते हैं कि ये डेरिवेशन, ये एक्चुअली ये फॉर्मूला आया कहाँ से, कैसे डिराइव हुआ, या कैसे ये सिर्फ हर एक, क्या हर एक लेंस के लिए, क्या हर एक सिचुएशन में सिर्फ यही फॉर्मूला अप्लाई होगा, अगर आप ये डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो प्लीज कमेंट कीजिए कमेंट सेक्शन में और हमें बताइए। We will be glad to inform you about the each and every case, right. तो चलिए जी आगे चलते हैं, अब आगे देखते हैं लेंस फॉर्मूला। लेंस फॉर्मूला के बाद बारी आती है मैग्निफिकेशन। बालकों इसके बारे में तो हम बहुत बेसिक सी चर्चा कर चुके हैं। मैग्निफिकेशन का मतलब क्या होता है इसके बारे में हम एक चर्चा कर चुके हैं। मैग्निफिकेशन मतलब क्या होता है, मैग्नीफाई करना, यानी मैग्नीफाई कब होगा, कोई चीज मैग्नीफाई कब होगी। आपने देखा होगा पंडितों को कि नॉर्मल हाथ देखने के लिए वो एक लेंस यूज करते हैं, एक लेंस जो यूज करते हैं, जो वो लेंस यूज करते हैं that is converging type of lens, convex lens ही होता है। लेकिन अब यहां जो मैग्निफिकेशन है, इस मैग्निफिकेशन का एक्चुअल मतलब है the extent to which light is deviated from a reflecting surface. जैसे आपने जाना था रिफ्लेक्शन में extent to which light is converged और diverged by a reflecting surface, वैसे ही यहां पर the extent to which Light is converged और diverged by a reflecting surface. वहाँ रिफ्लेक्टिंग सरफेस था, यहाँ रिफ्लेक्टिंग सरफेस है। बाकी light किस एक्सटेंट पे कन्वर्ज या डाइवर्ज हो रही है सिर्फ उसका मेजरमेंट है, और जो मेजरमेंट है that is in form of ratio. हम पिछली क्लास जब हमने इसके बारे में जाना था तो हमने जाना था कि भाई ये किसके फॉर्म में है, तो it is in form of ratio. Ratio किसकी? तो रेशो है इमेज टू ऑब्जेक्ट की, image to object, size of image, size of image to size of object, size of image, size of image to size of object, size of object. अब बालकों यहाँ ध्यान से देखो भाई, अगर इमेज बड़ी होगी, अगर आपकी इमेज बड़ी होगी और ऑब्जेक्ट छोटा होगा तो न्यूमरेटर बड़ा डिनोमिनेटर छोटा, इसका मतलब क्या? तो बालकों हम कह सकते हैं कि जो आपका फ्रैक्शन आएगा, जो यहाँ फ्रैक्शन की जो वैल्यू निकलेगी that will be more than 1। यानी अगर आपका मैग्निफिकेशन इज ग्रेटर देन 1, अगर मैग्निफिकेशन एक से ज्यादा है तो आपका जो ऑब्जेक्ट का साइज जो है वो इमेज के साइज से छोटा है। अगर मैं बात करूं मैग्निफिकेशन इज लेस देन 1, अगर मैग्निफिकेशन लेस देन 1 है तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो आपका ऑब्जेक्ट का साइज है वो इमेज के साइज से थोड़ा ज्यादा है, या थोड़ा या ज्यादा एक पर्टिकुलरली ये ज्यादा है, क्योंकि फ्रैक्शन में आपकी वैल्यू 1 से कम आ रही है, यानी ऑब्जेक्ट का साइज ज्यादा और इमेज का साइज कम। And if it is 1, if it is 1 then size of image and size of object is same. दोनों जो आप, आपके ऑब्जेक्ट और इमेज है इन दोनों का साइज सेम है। Magnification is represented by small m, magnification को रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल एम से, इसे हम एच डैश अपॉन एच लिखते हैं, या ना height of image upon height of object. या तो एच डैश एच, एच डैश और एच का यूज कर लो, या तो फिर हम यहाँ इसे डायरेक्टली यूज करते हैं height of image, height of image to height of object, H I upon H O, high हो कर लो, बस तुम समझ जाओगे इसे, ठीक है जी। तो भाई एक फॉर्मूला इसका और है, जैसे हमने जाना था लेंस मिरर्स में, मिरर्स में m is equals to minus v by u था, यहां पर m है v by u, यहां m है आपका v by u। अब देखिए जी पॉजिटिव और नेगेटिव का इंपैक्ट क्या होगा। अगर आपका m नेगेटिव आ रहा है इसका मतलब क्या है, m पॉजिटिव आ रहा है इसका मतलब क्या है, क्या बताता है, तो चलिए एक बार देख लेते हैं। अब देखिए यहां पर हम जानते हैं चाहे कोई सा भी लेंस हो, चाहे कोई सा भी लेंस हो, u तो रहेगा नेगेटिव, u जो है वो नेगेटिव ही रहेगा, u रहेगा नेगेटिव। अब अगर रियल इमेज बनती है, for real image, for real image, real image के लिए क्या होगा बालकों, तो रियल इमेज के लिए हम जानते हैं कि आपकी रियल इमेज कहां बनेगी, टू एफ वन और टू एफ टू के आसपास बनेगी, टू एफ टू वाली साइड पे बनेगी, यानी सेकेंड वाली साइड पे बनेगी, राइट साइड पे बनेगी। फॉर रियल इमेज, अगर रियल इमेज राइट साइड पे बन रही है तो यानी आपका पॉजिटिव के साइड में जा रही है, तो यानी क्या होगा, वी होगा पॉजिटिव, वी होगा पॉजिटिव। अब देखिए जी यहाँ फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला है m is equals to v by u, m is equals to v by u, यानी अगर मैं यहां देखूं पॉजिटिव v पॉजिटिव वी और नेगेटिव का यू, यानी अगर आपका एम आ रहा है नेगेटिव, एम आ रहा है नेगेटिव, इसका मतलब क्या है, आपकी जो इमेज टाइप है that is real and inverted. आपकी जो इमेज टाइप है that is real and inverted. और वहीं अगर बात की जाए एम आपका पॉजिटिव आ रहा है, एम अगर आपका पॉजिटिव आ रहा है that will depict that the image type is virtual and erect. अगर इमेज वर्चुअल इरेक्ट है तो मैग्निफिकेशन पॉजिटिव, अगर इमेज रियल एंड इन्वर्टेड है तो आपकी मैग्निफिकेशन नेगेटिव, ठीक है जी। और अगर मोर देन वन है यानी क्वांटिटी से पता लगना है, m is greater than one मतलब इमेज का साइज बड़ा और ऑब्जेक्ट का साइज छोटा। अगर लेस देन वन है आपका m तो इसका मतलब क्या है कि आपका जो इमेज का साइज है वो छोटा है और आपके ऑब्जेक्ट का साइज बड़ा है। अगर m is equals to one है तो इसका मतलब ये है कि इमेज और ऑब्जेक्ट सेम साइज की हैं। तो ये बेसिक सी चर्चा है आपकी मैग्निफिकेशन की। और मैग्निफिकेशन के बाद बारी आती है सबसे लास्ट और सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक की, इसे हम कहते हैं पावर ऑफ लेंस। लेंस की कैपेबिलिटी, लेंस किस एक्सटेंट पे काम कर सकता है भाई, लेंस की पावर क्या है। पावर का मतलब क्या कि किस डिस्टेंस पे ला, ला के ये आपकी light को कन्वर्ज करेगा, किस डिस्टेंस पे लाकर आपकी light को ये कन्वर्ज करेगा। और यहाँ जो पावर ऑफ लेंस का है, यहाँ आप छोटा सा फॉर्मूला है, इसे ध्यान से देख लीजिए। Power is equals to reciprocal of focal length. Power is equals to reciprocal of focal length. अगर यहां से मैं आपको डायरेक्टली कोई क्वेश्चन देना चाहूं, one by F, power is equals to one by F. अगर ध्यान से देखें तो आपके लेंस फॉर्मूला का फॉर्मूला था one by F is equals to one by V minus one by U, one by V minus one by U. तो आप यहां पर डायरेक्टली इसे ये भी लिख सकते हैं, reciprocal difference of image distance to object distance is equals to power. आप ये भी लिख सकते हैं, ये reciprocal of focal length is equals to power. Power of lens basically सिर्फ यही है, reciprocal to the focal length. अब यहां देखिए इसका मतलब क्या है कि अगर फोकल लेंथ कम हार, कम है, इसका मतलब क्या है कि light को बहुत ज्यादा बेंड कर सकता है आपका ऑब्जेक्ट, आपका जो, अ, लेंस है वो light को या तो बहुत ज्यादा कन्वर्ज या बहुत ज्यादा डाइवर्ज कर सकता है बहुत छोटे डिस्टेंस पे, यानी उसकी पावर ज्यादा है। और अगर बात की जाए आपका लेंस जो है वो उसकी फोकल लेंथ ज्यादा है, फोकल लेंथ ज्यादा है यानी वो बहुत ज्यादा कंसंट्रेट नहीं कर पा रहा है एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, इसलिए उसकी डिस्टेंस को रखा है दूर। जनरल सा ऑब्जर्वेशन इसका सिर्फ यही है। अगर मैं बात करूं नेट सम पावर की, तो P total, P total is equals to P one plus P two plus P two up to P N हो सकता है। ये वैसे सम का फॉर्मूला आपके सिलेबस में नहीं है। So this is all about the chapter 10 of class 10। Light में बेसिक सा इन, जो इंट्रोडक्शन पार्ट था वो सिर्फ यही था। आज के लिए बच्चों आपकी क्लास समाप्त होती है यहीं पर। तब तक के लिए बच्चों नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं इस, इसी चैप्टर के कुछ क्वेश्चंस एंड आंसर्स के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों।